तो जैसा कि हमने इससे पहले एक छोटा सा वीडियो बनाया था जिसमें Blender 3D के न्यू कोर्स का अनाउंसमेंट किया था, तो आज हम लोग sculpting का न्यू सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं और आज ये हमारा sculpting का पहला दिन है, जिसमें आज हम लोग sculpting को शुरू करने से पहले हमें उसके इंटरफेस के बारे में जानना होगा, उसे समझना होगा, तभी हम लोग अच्छे से अपना काम कर पाएंगे। तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? मेरा नाम है अवतार और आज हम लोग sculpting का इंटरफेस के बारे में बात करेंगे।
तो मेरे पास Blender 3.4.0 है, तो आप लोग भी इस Blender को समय से अपडेट करते रहा करो। Blender का जो पुराना वर्जन है उससे कहीं ज़्यादा दुगना परफॉर्मेंस देता है Blender का जो अपडेटेड वर्जन होता है। तो अब नीचे न्यू फाइल में चलते हैं, यहाँ पे जनरल 2D animation sculpting. तो आज हमारा जो टॉपिक है वो sculpting का है। फिलहाल के लिए हम लोग इसको जनरल फाइल के ऊपर क्लिक कर देते हैं। तो हमारा बाय डिफ़ॉल्ट विंडो है, इंटरफेस ऐसा दिखेगा। ऊपर आप लोगों ने ध्यान देना है यहाँ पर sculpting का है, इसके ऊपर जैसे मैं क्लिक कर दूंगा तो हमारा यहाँ पे जो sculpting का विंडो है वो खुलकर आ जाएगा और ऐसा इसका इंटरफेस है। आप लोग एक बार इसको देख लो। उससे पहले मैं आपको कुछ और समझाना चाहता हूँ हम लोग कैसे sculpting को और किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो वापस हम लोग लेआउट में चलेंगे और आप लोग यहाँ पे देखिए ऑब्जेक्ट मोड में आपको यहाँ पर मिल जाएगा स्कल्प्ट मोड। तो यहाँ से भी हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर हमें ऐसा इंटरफेस नहीं चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे, मैं आपको रेकमेंड करूँगा आप लोग क्या करें, यहाँ पर जाएं, सबसे पहले स्प्लैश स्क्रीन इसका ओपन आएगा, तो आप लोग यहाँ पर sculpting यहाँ से इस फाइल को ओपन कीजिए। तो आप लोग देख सकते हो आपका पूरा जो इंटरफेस है वो सब चेंज हो गया है और अब आपके पास sculpting का इंटरफेस है पूरा। तो कुछ ऐसा है हमारा sculpting का इंटरफेस, आप लोग इसको अच्छे से देख लो। और लेफ्ट साइड हमारे पास कुछ टूल बार्स आ जाते हैं, जैसे वैसे हमारे पास sculpting में ब्रशेस दिए रहते हैं। ये देखिए बहुत सारे ब्रशेस हैं हमारे पास और नीचे कुछ टूल्स दिए रहते हैं। और ऊपर ये देखिए अगर आप लोग ध्यान से देखो तो इसका कलर अलग है इन ब्रशेस का और नीचे इनका कलर अलग है और ये येलो कलर में है। तो अगर हम लोग चाहते हैं हमें ब्रशेस का नाम पता करना है तो जैसे इसके ऊपर मैं कर्सर लेके आऊँगा, होवर लेके आऊँगा, तो उसका उस ब्रश का नाम भी बताएगा, प्लस उसका अगर शॉर्टकट होगा वो भी बता देगा। लेकिन अगर आप लोग बिगिनर हो, अभी आपको कुछ मालूम नहीं है, मुझे पता है, तो अगर आपको कुछ भी पता नहीं है तो आप लोगों को मैं रेकमेंड करूँगा आप लोग ना इसको ऐसे ड्रैग कर लीजिए ऐसे। तो इससे क्या होगा, आपको ब्रश का जो शेप है वो भी दिखाएगा, प्लस आपको ब्रश का नाम भी बताएगा, क्योंकि आप लोग अभी स्टार्टिंग कर रहे हो, इसको सीखना शुरू कर रहे हो, तो आप लोगों को ये ईजी रहेगा इसमें कौन सा ब्रश आप लोग यूज़ कर रहे हो और किससे क्या काम होता है आपको इससे भी पता चलता रहेगा। अगर आपने इसका शॉर्टकट क्रिएट करना है तो आप लोग इसका शॉर्टकट कैसे क्रिएट कर सकते हो, राइट क्लिक कीजिए इसके ऊपर, यहाँ पे लिखा है असाइन शॉर्टकट, जो भी आपने यहाँ पे अब की प्रेस करोगे अपने कीबोर्ड से वो इसका शॉर्टकट की बन जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल के लिए मैं इसको कट कर देता हूँ, हमें इसका ज़रूरत नहीं है। तो आपको समझाने के लिए मैं बाद में आपको बताऊंगा कैसे आप लोग शॉर्टकट कीज़ क्रिएट कर सकते हो और कैसे इसको रिमूव कर सकते हो। तो अब जैसे ही इस ब्रश को हम लोग सेलेक्ट करेंगे उसी का यहाँ पर नाम दिखाएगा। ये देखिए इसके ऊपर जैसे मैं क्लिक करूँगा तो वो ब्रश का हमें यहाँ पर शेप दिखाएगा और नाम दिखाएगा। और यहाँ पर भी आप लोग मल्टीपल ब्रश कैसे बना सकते हो वो भी मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट आने वाले ट्यूटोरियल्स में, ठीक है। तो उसके बाद है यहाँ पर रेडियस। तो आप लोग एक बात का यहाँ पर ध्यान रखिए, ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, ये रेडियस है हमारा, ये स्ट्रेंथ है, ये सारी सेटिंग आपको यहाँ पर मिल जाएगी। ये कहाँ पर, ये रहा हमारे पास जो एक्टिव टूल होता है उसी का वर्क स्पेस हमें यहाँ पर मिल जाता है। ये देखिए जो भी टूल होगा हमारा, ये देखिए जैसे हमने ड्रा टूल लिया तो ड्रा टूल का सेटिंग है वो आ जाएगा। यही सारा सेटिंग हमारे पास यहाँ पे रहता है। ये देखिए ब्रश का सेटिंग है तो ब्रश का सेटिंग ये रहा और ये रहा। और कहाँ पे आपको मिलेगा, जैसे मैं एन हिट करूँगा अपने कीबोर्ड से, ये रहा हमारे पास टूल और यहाँ पे भी आपके पास सेटिंग रहेगा। तो अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ, अगर आपके पास कम स्पेस है तो आप लोग उसको कैसे यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास मान लीजिए छोटा स्क्रीन है तो उसमें आप लोग sculpting कैसे अच्छे से कर सकते हो। तो इसको मैं यहाँ पे ऐसे ड्रैग कर दूँगा, ऐसे इसको ले जाकर होल्ड करके लेफ्ट क्लिक इसको ऐसे छोड़ देंगे तो हमारे पास ऐसे आ जाएगा। और इसको भी अगर आपने और बड़ा करना है तो इसको आप लोग ऐसे यहाँ से हटा दीजिए। तो अब आपके पास वही सेटिंग यहाँ पर रहेगी और प्लस आप लोग इसको एन के साथ यहाँ से भी यूज़ कर सकते हो और इसको चाहे जितना मर्जी बड़ा आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हो। तो यहाँ से भी आपको इजी लगे, जो आपको अच्छा लगे कि यहाँ से मुझे सही लगता है काम करना, तो आप लोग उसका यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ से जो आपके पास है ये वाला, यहाँ से आप लोग इसको ऐसे रोटेट कर सकते हो। अभी ये हमारा स्पेयर है एक, यहाँ पे जो राउंड है, इसीलिए आपको कुछ पता नहीं चल रहा है। यहाँ पर जैसे हम लोग कोई और ऑब्जेक्ट लेंगे तब आपको और अच्छे से पता चलेगा। ये देखिए यहाँ से हम लोग इसको घुमा सकते हैं। जैसे मान लीजिए फ़िलहाल के लिए मैं इसको कुछ भी ड्रा कर देता हूँ, तो आपको सिर्फ दिखाने के लिए कुछ क्रिएटिंग करेंगे। ये देखिए यहाँ से हम लोग इसको मूव कर सकते हैं और यहाँ से इसको जूम इन जूम आउट और यहाँ से हम लोग इसको लेफ्ट राइट मूव कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ से हम लोग इसको घुमा सकते हैं। और ये हमारा कैमरा व्यू है, यहाँ पे हमारा जो पर्सपेक्टिव व्यू है वो ऑर्थोग्राफिक व्यू वो चेंज होता है, ठीक है। और उसके बाद है ऊपर ये इसका सिमेट्री है, ये एक्स वाई जी, इसको मैं हाइड कर देता हूँ एन के साथ। एक्स वाई जी सिमेट्री है इसका, ये कैसे काम करता है हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में डे टू में बात करेंगे।
और जैसे इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा आपके पास ऑप्शन आ जाएगी मिरर लॉक, टाइलिंग का और ये सब है। आपने इसको छेड़ना नहीं है, ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट जैसा है वैसे ही रहने दो। और उसके बाद आता है यहाँ पे डायनाटोपो, यहाँ पे रीमैश आ जाता है और यहाँ पर ऑप्शंस आ जाता है। और यहाँ पर ऊपर आपके पास जो ऑटो मास्किंग का है वो ऑप्शन आ जाता है सब, और यहाँ पे कर्सर का है। तो ऐसा कुछ इसका इंटरफेस है। और अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ अगर इसका आपने शॉर्टकट कीज़ क्रिएट करना हो प्लस डिलीट करना हो तो कैसे कर सकते हो। एडिट में आना है, प्रीफ्रेंसेस में आएंगे और यहाँ पे आपने की मैप आएगा एक नाम, की मैप में जाने के बाद यहाँ पे नीचे जाओगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे आना है 3D व्यू में और यहाँ पे आपके पास आ जाएगा ऑब्जेक्ट का और बहुत सारे होंगे। नीचे आपने यहाँ पे फाइंड करना है स्कल्प्ट, जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे इसमें बहुत सारे हमारे पास टूल्स होंगे। तो ये देखिए बहुत सारा ऑप्शन है हमारे पास। तो यहाँ पर आपने क्या करना है, इसका स्कल्प्ट जो ग्लोबल है इसको ओपन कर लीजिए आप लोग, नीचे जाइए तो यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे ब्रशेस आ जाएंगे। ये देखिए जो भी शॉर्टकट की यहाँ पे जिसका आपने क्रिएट करना है तो आप लोग वहाँ से इसको वो की प्रेस कर दीजिए, उसका वो शॉर्टकट बन जाएगा। ये देखिए वो बन गया है। अगर इसको ऐसे आप लोग इसके ऊपर क्लिक कर दोगे तो रिस्टोर वही किया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग यहाँ से मान लीजिए यहाँ पे मैंने क्लिक किया इसको, तो आप लोग इसको रिस्टोर भी कर सकते हैं। रिस्टोर का एक ऑप्शन आ जाएगा, इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए तो जो बाय डिफ़ॉल्ट Blender का शॉर्टकट कीज दिया रहता है वो आ जाएगा, ठीक है। तो रिस्टोर कर दिया, वही शॉर्टकट का आ गया। और अब इसको यहाँ पे आप लोग कर दीजिए सेव प्रेफरेंसेस, इसको क्लोज़ कर दीजिए। और उसके बाद अगर हम लोग चाहते हैं जो हमारा यहाँ पे जो मॉडल है उसको हमने चेंज करना है, उसका जो कलर है हमें और चाहिए कोई, तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे जाएंगे, इस आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे, मैट कैप में जाएंगे, यहाँ से इसका लाइटिंग है इसको हम लोग चेंज कर देंगे। तो बहुत सारे बाय डिफ़ॉल्ट Blender के होते हैं और आप लोगों को मैं रेकमेंड करूँगा आप लोग इसके ऊपर काम कीजिए। वैसे आपको जो भी सही लगे तो आप लोग उसके ऊपर काम कर सकते हो। तो ज़्यादा अच्छा ये वाला रहता है sculpting के लिए, क्योंकि इसमें सब चीज़ें अच्छी दिखती हैं। तो आप लोग इनमें से कोई सा भी यूज़ कर सकते हो जो भी आपको सही लगे। ओके, तो sculpting इतना आसान नहीं है जितना आप लोग सोच रहे हो। इसके लिए हमें बहुत ही ज़्यादा practice की ज़रूरत होता है। डेली हमें practice करना पड़ता है। जितना भी practice करोगे उतना कम है sculpting के लिए। लेकिन एक टाइम ऐसा आता है जब आपको practice करने की ज़रूरत नहीं होगी, आप लोग इसमें एक्सपर्ट बन जाओगे। लेकिन आपने ये फील्ड के ऊपर डिपेंड करता है, आपने sculptor बनना है या फिर एनिमेटर बनना है या फिर मॉडल बनना है, आपने किस फील्ड में जाना है वो डिपेंड करता है। लेकिन मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए sculpting का जितना कुछ टूल्स है इसको कैसे यूज़ करना है, आप लोग कैसे इसमें आगे जा सकते हो, ये सब मैं आपको यहाँ पे सिखाने वाला हूँ। और अगर आप लोग किसी एक टूल पर काम करोगे, जैसे अभी आप लोगों में से कोई sculptor बनना चाहता होगा, तो आप लोग मेरा यकीन मानिए आप लोग बहुत ज़्यादा इससे पैसा अर्न कर सकते हो। आपने 3D models create कर सकते हो, उसको सेल कर सकते हो, किसी क्लाइंट के लिए बना सकते हो। तो अपने खुद के जो 3D models है उसको भी आप लोग प्रिंट के लिए रेडी कर सकते हो। तो इसमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है और फ्यूचर ही इसी का है 3D का। Blender अब एक लेवल ऊपर हो चुका है, क्योंकि जितने भी जैसे zbrush में जो sculpting करते थे वो भी अब zbrush को छोड़कर Blender का जो sculpting इनबिल्ट टूल है उसी के ऊपर काम कर रहे हैं और इससे बहुत बहुत नई नई चीज़ें क्रिएट कर रहे हैं। और कुछ चैनल के नाम मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन पर दे दूँगा, आप लोग उसको देखिए, भरपूर practice कीजिए। जितना भी ज़्यादा आप लोग practice करोगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। तो sculpting सीखने के लिए आपके पास ड्राइंग पेन टैबलेट होना चाहिए। ये इतना भी ज़रूरी नहीं है क्योंकि अगर आप लोग अभी सीखना स्टार्ट किया, अभी टूल्स को सीख रहे हो, समझ रहे हो, sculpting अभी आप लोग बिगिनर हो, जस्ट आपको कुछ भी मालूम नहीं है, तो आप लोग माउस को यूज़ कीजिए, उससे भी आप लोग अच्छी अच्छी चीज़ें क्रिएट कर सकते हो। और मैं भी अभी माउस यूज़ कर रहा हूँ, तो इसीलिए मैं आपको रेकमेंड करूँगा अगर आपके पास पैसा है तो आप लोग ले लीजिए, अदरवाइज़ आप लोग माउस से ही काम चला लीजिए। तो अगर आप लोग हमारे साथ साथ sculpting को और भी सीखना चाहते हो तो यहाँ पर मैं कुछ चैनल के नाम लिख देता हूँ, आप लोग इसको फॉलो करो, देखो ट्यूटोरियल्स इनके, practice करो। डेली practice में आपको एक टिप देता हूँ, जैसे मान लीजिए जो भी महीना है, जैसे आप लोग महीने में पंद्रह दिन, बीस दिन या फिर डेली एक कोई करेक्टर पकड़िए, एक चीज़ लीजिए, उस पर उसको स्कल्प्ट कीजिए और बना कर देखिए, बस ऐसे ही आपको ये आएगा।
ओके, तो मैं आपके लिए ऐसे ट्यूटोरियल लेके आता रहूँगा ताकि आपका जो फोकस है वो एक जगह बना रहे और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सीख पाएँ। तो आज हमने देखा कैसे हम लोग sculpting का इंटरफेस है उसको क्रिएट कर सकते हैं, उसको बना सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अब हम लोग डे टू में यानी कि जो sculpting का दूसरा दिन होगा, क्लास टू होगा, उसमें हम लोग जो ब्रशेस होंगे उसका प्लस जो सेटिंग होगा उसको देखेंगे, उसको यूज़ करके देखेंगे ब्रशेस को। तो तब तक आप लोग अपना जो sculpting का जो इंटरफेस है उसे क्रिएट कीजिए, आपको कौन सा इंटरफेस सूटेबल लग रहा है आप लोग उसका जो स्पेस है उसको बनाइए और सभी जो सेटिंग्स है उसको देखिए, ब्रशेस को एक बार देखिए, सभी सेटिंग को देखिए। तो मिलते हैं डे टू में, बाय बाय।